हेलो गाइस, तो welcome back to my channel Technical Pirie। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है how to add recovery email on Facebook. तो मैं भी आपको बताऊंगा कि अगर आप फेसबुक पर यहाँ पर Recovery Email वगैरह ऐड करना चाहते हो तो आप उसको किस तरह ऐड कर सकते हैं। तो इसको ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहला जो स्टेप है आपको फेसबुक को ओपन कर लेना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद आप देखते हैं राइट साइड सबसे ऊपर पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जा रहा है, ये हो गया आपका थ्री लाइंस का ऑप्शन। तो आपको थ्री लाइंस को भी क्लिक कर लेना है। थ्री लाइंस पर क्लिक करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन जो दिया हुआ है, तो आपको सेटिंग्स को भी क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया। ओपन करते हैं आपको यहाँ पर एक न्यू पेज जो है ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर मिल जाता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो आपको इसको क्लिक कर लेना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है कॉन्टैक्ट इन्फो, तो आपको कॉन्टैक्ट इन्फो को भी ओपन कर लेना है। कॉन्टैक्ट इन्फो पर क्लिक करते ही आप देखते हैं यहाँ पर मैंने मेरा जो ईमेल जो है recovery पर ऐड करके रखा हुआ है। ठीक है, अगर आपको कुछ इस तरह से ऐड करना है तो आप उसको कैसे ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जा रहा है, ये हो गया आपका ऐड ईमेल एड्रेस, तो आपको इसको क्लिक करना है। ऐड ईमेल एड्रेस पर क्लिक करते ही आप देखते हैं यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जा रहा है add an additional email address. ठीक है, तो आपको यहाँ पर कौन सा Recovery Email ऐड करना है वही Recovery Email आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है to save this settings please enter your Facebook password. आपको जो फेसबुक का जो पासवर्ड जो है वो भी आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पर दिया हुआ है ऐड ईमेल, तो आपको ऐड ईमेल पर क्लिक करना है। ऐड ईमेल पर क्लिक करते ही आपका ईमेल जो है सेव हो जाएगा recovery पर। ठीक है, recovery पर सेव होने से क्या होता है कि जब भी आप फेसबुक का पासवर्ड वगैरह आपको पता नहीं है, ठीक है, आपने यहाँ पर भूल गए हो, तो आप इजीली रिकवर कर सकते हैं ईमेल का मदद से। ठीक है, नहीं तो आप यहाँ पर फ़ोन नंबर भी ऐड कर सकते हैं आपका, आपको यहाँ पर मिल जाता है ऐड फ़ोन नंबर का ऑप्शन भी। फ़ोन नंबर भी आप यहाँ पर ऐड करके आप इजीली फ़ोन नंबर से भी आपका फेसबुक का अकाउंट जो है रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो यही था आज का प्रोसेस। Thanks for watching.